नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सब लोग हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर। आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, क्योंकि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर मैं चर्चा करने वाला हूं इस वीडियो के माध्यम से। बहुत सारे बच्चों को हमेशा डाउट रहता है कि सर एनडीए की जो एज लिमिट है हम हर जगह चेक करते हैं, हम वेबसाइट पे चेक करते हैं, हम गूगल पे डायरेक्ट लिख देते हैं NDA Age Limit, तो हमें बताता है साढ़े सोलह से साढ़े उन्नीस। बट जब हम लोग फॉर्म डालने जाते हैं तो हम लोग उन्नीस के हो गए एक्सेप्ट नहीं करता, साढ़े उन्नीस के हो गए एक्सेप्ट नहीं करता फॉर्म। ऐसा क्यों है और एग्जैक्ट क्राइटेरिया क्या है एज लिमिट निकालने के लिए? तो मैं आज की वीडियो में ना सारी प्रॉब्लम्स आपकी सॉल्व कर दूंगा। मैंने एक टेबल भी बना ली है कि आपकी एज लिमिट के हिसाब से आपके पास कितने अटेम्प्ट्स हैं, ठीक है जी। तो सबसे पहले अगर आप ऑफिशियल join Indian army dot nic dot in की वेबसाइट पे जाएंगे, यहाँ पे एंट्री स्कीम्स में मेन वुमेन दोनों के लिए है सेम क्राइटेरिया। एनडीए का एज क्राइटेरिया साढ़े सोलह से साढ़े उन्नीस लिखा हुआ है। तो ये ना साढ़े सोलह से साढ़े उन्नीस वर्ड ना सारे न्यूज़पेपर वाली वेबसाइट है, सारे बड़े एडटेक प्लेटफॉर्म्स है, सबने यहां तक कॉपी कर लिया। बेचारों को पता तो है नहीं क्योंकि ईमानदारी से नॉलेज कम है उनकी। तो साढ़े सोलह से साढ़े उन्नीस तो लिख दिया, बट उन्होंने ये लाइन लिखना भूल गए, as on first day of the month in which course is due to commence. इसका मतलब अगर सेकेंड जुलाई को कोर्स आपका स्टार्ट हो रहा है एनडीए का, तो भाई साहब जुलाई तक आपकी एंट्री तक एनडीए की साढ़े उन्नीस से ज्यादा नहीं होनी चाहिए उम्र, साढ़े सोलह से छोटी नहीं होनी चाहिए। ये एज क्राइटेरिया एनडीए पहुंचने तक, नेशनल डिफेंस एकेडमी खड़कवासला पहुंचने तक, कोर्स कमेंसमेंट डेट तक, वो वाला सीन है यहां पर। अब लोग सोचते हैं ये पेपर राइटिंग तक साढ़े उन्नीस नहीं चलेगी दोस्त, ठीक है जी, क्योंकि मेरिट लिस्ट बनने में समय लगता है, रिकमेंडेशन होगी आपकी, ठीक है जी, फिर मेरिट लिस्ट बनेगी, मेरिट लिस्ट आने में भी समय लगता है, तो वो सारा समय मिलाकर ज्वाइनिंग तक आप साढ़े उन्नीस से बड़े नहीं होने चाहिए। इसीलिए आप जब फॉर्म डालते हो तो वो साढ़े अठारह तक लेता है जी। मैं यहां पर आपको शो भी कर देता हूं। तो मैंने क्या किया है यहां पर, अगर आपका डेट ऑफ बर्थ सेकेंड जनवरी 2006 तक है तो आपके पास एक ही अटेम्प्ट बचा है, मतलब एनडीए टू 2024 का। सेकेंड जुलाई 2006 है, इसके बाद है दो अटेम्प्ट बचे हैं, ठीक है जी। सेकेंड जनवरी 2007 है, तीन अटेम्प्ट बचे हैं। सेकेंड जुलाई या इसके बाद है, चार अटेम्प्ट बचे हैं। सेकेंड जनवरी 2008 है या इसके बाद है तो आपके पांच के पांच अटेम्प्ट बचे हुए हैं जी, ठीक है। तो ये मैंने आपके लिए चार्ट बना दिया है। सेकेंड जनवरी से पहले है तो एलिजिबल नहीं है, अगर आप फर्स्ट जनवरी को भी पैदा हुए तो भी आप एलिजिबल नहीं है। अब ध्यान से सुनना, जो जो बच्चे एलिजिबल है मेरे दोस्त, आप सब लोगों के लिए हमारा सबसे बेस्ट जो इंडिया का बैच है, जहां पे best of the best educators आपको पढ़ाने वाले हैं नेशनल डिफेंस एकेडमी के लिए, Sankalp Batch, वो लॉन्च हो चुका है। क्लासेस इसके अंदर बहुत ही जल्दी फिफ्थ ऑफ मई को स्टार्ट होने वाली है, जहां पे आपको लाइव क्लासेस मिलेंगे, डाउट सेशन मिलेंगे, रिकॉर्डेड वीडियोस। पुराना बैच संकल्प का जो एनडीए वन का 2024 का बैच है वो कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, जिसके अंदर साढ़े सात सौ से ज्यादा लाइव क्लासेस है।
पीवाईक्यू डिस्कशन रिसेंट के साथ हर एक चैप्टर के class BDS mock test DPPs JEE main level तक की यहाँ पर आपको कंटेंट प्रोवाइड किया जाएगा। कुछ भी टॉपिक स्किप नहीं किया जाएगा। एक्स्ट्रा क्लासेस भी बहुत सारी होने वाली है बच्चों। This is the last attempt आप सब लोगों के लिए, सेकेंड जनवरी वालों के लिए, 2006 वालों के लिए। तो भाई साहब अपना मौका मत जाने देना, ठीक है। अगर आपका आखिरी अटेम्प्ट है, एक बार हमारे ऊपर भरोसा करके देख लिए। SSB GUIDE APP है हमारा, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर भी दे दूंगा। तो जितना जल्दी हो सकता है कोर्स में Sankalp Batch में हमारे जुड़ सकते हैं। ऐप हमारा प्ले स्टोर के ऊपर अवेलेबल है ssb GUIDE, आप उसको वहां से जाकर डाउनलोड कर लेना और Sankalp Batch के अंदर इनरोल कर सकते हो। 4000 इसकी कॉस्टिंग है जी, ठीक है। पहले 500 स्टूडेंट्स के लिए 4000 रुपीज जो कॉस्टिंग है इसकी, 1000 रुपीज पर मंथ बनता है जी इसका, ठीक है। 4 महीने का पूरे कोर्स है, 30 अगस्त तक चलेगा जी बैच। बीच में मोटिवेशनल सेशंस भी होंगे और मेंटरी सेशंस भी होंगे जूम के ऊपर, ठीक है। तो मैं आपको समय समय पे आपके साथ जुड़ा रहूंगा और सारे टीचर्स भी आपके साथ जुड़े रहेंगे ssb GUIDE DEFENCE ACADEMY के। तो बहुत मजा आने वाला है दोस्तों। अगर आपने इनरोल नहीं किया Sankalp Batch के अंदर, बिलीव मी, ट्रस्ट मी, आपको बहुत ही बेनिफिट मिलेगा अपकमिंग NDA examination के अंदर। जितने भी क्वेश्चंस हमारे पेपर में डायरेक्ट आए थे उसकी वीडियो भी हमने डाली है Sankalp Batch से, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी दे दूंगा। वो 100% प्रूफ है कि डायरेक्ट नोट से हमारे सवाल पेपर के अंदर आते हैं, ठीक है जी। ठीक है बच्चे, तो मिलेंगे डायरेक्टली आपसे क्लासेस से। आई होप कि इस वीडियो से जितने भी आपके अटेम्प्ट बचे हैं वो आपको क्लियर हो गए होंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद।